नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में। तो आज के वीडियो में हम ये जानेंगे कि किस तरीके से आप अपना CTET का आंसर की देख सकते हैं जो वेबसाइट पर अपलोड कल कर दिया गया है। तो सबसे पहले आपको CTET की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। वहाँ पर जाएंगे तो आपको ये पेज दिखाई देगा। इस पेज में होम है, अबाउट है। यहाँ पे आपको स्क्रॉल करेंगे जब आप, तो आप पहुँचेंगे न्यूज़ और इवेंट्स में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी CTET की लेटेस्ट न्यूज़ आती हैं वो यहाँ पे फ्लैश होती हैं। यहाँ पे जो आंसर की और चैलेंज करने के संबंध में नोटिस जारी किया गया है उसको आप पढ़ सकते हैं। हालांकि इस नोटिस में कुछ बेसिक बातें बताई गई हैं, मैं आपको वो बता देता हूँ। इसमें कहा गया है कि किस तरीके से आप जो है CTET की वेबसाइट पर जाकर के अपना आंसर की देख सकते हैं। अगर कोई उसमें आपको आंसर में समस्या उत्पन्न हो रही है, जो आपने आंसर टिक किया था लेकिन वो आपके हिसाब से वो सही है लेकिन CTET ने उसको गलत माना है, तो आप चैलेंज कर सकते हैं उसके लिए। लेकिन चैलेंज करने के लिए लेकिन आपके पास में कोई वैलिड सोर्स होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास कोई वैलिड सोर्स नहीं है तो फिर आपका चैलेंज जो है एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, जिसमें आपका मनी और आपका टाइम का लॉस होगा। तो बहुत ही सोच समझ के चैलेंज करें आप लोग अगर आप करना चाहते हैं तो। तो आगे मूव करेंगे तो इसके बाद फिर अगला प्रोसेस यहाँ पे आप देखेंगे, आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको लॉगिन CTET DECEMBER 2022 यहाँ पे लिखा मिलेगा। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद CTET के वेबसाइट पर आपको एक्सटर्नल वेबसाइट पर ले जाएगा, किसी दूसरी वेबसाइट पर आपको वो लेके चला जाएगा नेक्स्ट टैब में। वहाँ पे कुछ इस तरीके से एक पेज खुल कर के आएगा। तो यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने रजिस्टर किया, पेपर दिया है, उनको एप्लीकेशन नंबर यहाँ डालना पड़ेगा। एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा। अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो चिंता की बात बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे आप फॉरवर्ड, फॉरवर्ड पासवर्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको फिर आगे की तरफ वो ले जाएगा। वहाँ पे आपसे तीन, तीन तरीके से आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। पहला मोबाइल नंबर के थ्रू, दूसरा ईमेल के थ्रू और तीसरा सिक्योरिटी क्वेश्चन के थ्रू। तो मोबाइल नंबर के थ्रू आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। उसके बाद पासवर्ड चेंज करने के बाद आपको दोबारा आना पड़ेगा और इसमें आपको एप्लीकेशन नंबर डालना पड़ेगा और जो आपने पासवर्ड चेंज किया है वो डालना पड़ेगा और यहाँ पे सिक्योरिटी पिन आपको इंटर करना पड़ेगा सही सही। इंटर करने के बाद फिर आपको लॉगिन करेंगे आप। जब आप साइन इन कर लेंगे उसके पश्चात फिर यहाँ पे पूरा CTET का जो भी आप, आपका अपना पेज खुल के आ जाएगा। आप अपनी प्रोफाइल देख सकते हैं, एडमिट कार्ड, वहाँ पे हर चीज़। तो आपको वहाँ पे फिर देखना है कि जो भी आपने पेपर दिए हैं, अगर आपने पेपर केवल एक दिया है पेपर वन, तो पेपर वन वहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे आप। पेपर आपने दो दिया है तो पेपर टू डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के पश्चात जो पेपर आपने दिया है एग्ज़ाम सेंटर पे, वो पेपर आपको वहाँ पे ओपन होकर आ जाएगा। और उसके बाद फिर आंसर की जो CTET की वेबसाइट पर अवेलेबल हो गई है, उसमें से आप जिस डेट का आपने पेपर दिया है, अगर मान लीजिए आपने किसी भी डेट को पेपर दिया है, उस डेट का आप देखेंगे, आंसर की मैच कराएंगे।
और मैच करा के आप अपना स्कोर जान सकते हैं, पता कर सकते हैं। अगर फिर भी किसी भी व्यक्ति को कोई समस्या है, नहीं देख पा रहा है, कोई प्रॉब्लम है, नहीं समझ में आ रहा है, तो आप लोग कमेंट में लिखेंगे, मैं और एक वीडियो बना के समझा दूंगा। तो थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।